तो गाइस आज की इस वीडियो का topic रहने वाला है best smartphone under 7000 रुपये। देखो सात हज़ार रुपये एक ऐसा बजट है जिसमें आपको फ़ोन्स तो बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं, लेकिन अच्छे फ़ोन्स बहुत ही ज़्यादा कम मिलते हैं। और आप सभी को पता है कि अभी के टाइम पे फ्लिपकार्ट और अमेज़न पे आपको साल की सबसे बड़ी सेल देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको बहुत से स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। यानी आठ से दस हज़ार रुपये के स्मार्टफोन भी आपको सात से साढ़े सात हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएंगे। तो भाई मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च और एनालाइज करने के बाद कुछ बेस्ट फाइव स्मार्टफोन को सेलेक्ट कराए जिनको आप सात हज़ार रुपये के अंदर आराम से बाई कर सकते हैं। इवन कुछ फ़ोन्स में तो आपको 8GB की रैम भी मिल जाती है। तो अगर आप जानना चाहते हो कि कौन-कौन से बेस्ट स्मार्टफोन है तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि देखो ये एक कम बजट के स्मार्टफोन है, इन पे आपको डिस्काउंट बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलेगा। यानी कुछ ही ऐसे फोन्स हैं जिन पर आपको काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले 8GB ram वाले स्मार्टफोन से स्टार्ट करते हैं, जो है कि नंबर फाइव पे मोटो ई थर्टीन। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो बैक में प्लास्टिक बॉडी है और डिजाइन वगैरह तो आपको बेसिक सी मिलती है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर रन करता है और भाई eight point four M M की थिकनेस है, यानी लाइट वेट स्मार्टफोन है, काफ़ी हैंडी सा स्मार्टफोन है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है यूनिसॉक का टी सिक्स जीरो सिक्स वाला चिपसेट है, जिसमें आप मल्टीटास्किंग और डेली यूज के स्मार्टफोन परफेक्ट रहेगा। एंड इसी के साथ आपको मिल जाता है ट्रिपल कार्ड स्लॉट और भाई डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, जो कि डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है। तो ऑडियो को आउटपुट आपको टॉप नॉच का मिलता है। इसी के साथ आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, टेन वोल्ट का चार्जर मिल जाता है, तो बैटरी एक दिन आराम से चल जाएगी। इसी के साथ सिक्योरिटी के लिए आपको ओनली फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है और नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी यहाँ पर आपको अच्छी मिलती है। एंड यहाँ पर आपको बैक में रियर कैमरा तेरह मेगापिक्सल का और फाइव मेगापिक्सल की सेल्फी, तो इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप टेन एटी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। कैमरा क्वालिटी ठीक ठाक मिल जाती है। प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पर आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, two G B RAM sixty four G B का स्टोरेज जिसकी प्राइस छः हज़ार रुपये and four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज जिसकी प्राइस आपको साढ़े छः हज़ार रुपये मिलती है and eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज जिसकी प्राइस आपको साढ़े सात हज़ार रुपये मिलती है। तो आप अपने प्राइस के अकॉर्डिंग स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 8GB वाला वेरिएंट बाई करना, जिससे आपका रोजमर्रा का कार्य काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। तो आपके अगले स्मार्टफोन की तरफ बढ़ते हैं। सो गाइस आपका जो चौथे नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि Realme Narzo fifty i Prime। देखो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको टॉप नॉच के फीचर्स मिलते हैं और डिजाइन भी आपको टॉप नॉच की मिलती है। देखो यहाँ पर आपको बैक में प्लास्टिक बॉडी है और डिजाइन वगैरह काफी अच्छी है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड इलेवन पर रन करता है, यानी एट पॉइंट फाइव एम एम की थिकनेस है, वन एटी टू ग्राम का स्मार्टफोन है, तो हाथ में काफी हल्का फील होने वाला है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पर आपको चिपसेट एकदम अच्छा मिल जाता है, यानी डेली यूज के लिए स्मार्टफोन परफेक्ट रहेगा, मल्टीटास्किंग एंड स्टडी वगैरह के लिए अच्छा परफॉर्म करेगा। इसी के साथ ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है और वही पाँच हज़ार एम एच इसकी बैटरी है, टेन वोल्ट का चार्जर मिल जाता है। सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर आपको ओनली फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, यानी फिंगरप्रिंट नहीं मिलता है। तो इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो 6.5 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है और 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है और 400 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो डिस्प्ले की बात करूँ ना तो कलर्स वगैरह यहाँ पर आपको अच्छे मिल जाते हैं और आउटडोर में काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले मिलने वाली है। इसी के साथ 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 5 मेगापिक्सल की सेल्फी। तो इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप टेन एटी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो कैमरा क्वालिटी है वो ठीक ठाक देखने को मिल जाती है, यानी डॉक्यूमेंट वगैरह के फोटो क्लिक कर सकते हैं। प्राइसिंग के बारे में बात करें तो four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको वैसे साढ़े सात हज़ार रुपये मिलती है, लेकिन इस सेल के दौरान छः हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। तो आप इस स्मार्टफोन को भी चेकआउट कर सकते हैं अगर आपको एक रियलमी का स्मार्टफोन चाहिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो भाई वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आपके अगले स्मार्टफोन की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस आपका जो तीसरे नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि पोको एम फाइव। देखो ये स्मार्टफोन जब लॉन्च हुआ था इसकी प्राइस ग्यारह से बारह हज़ार रुपये थी, लेकिन अभी के टाइम पे ये स्मार्टफोन आपको साढ़े सात हज़ार रुपये के अंदर मिल जाता है, जो कि एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो बैक में लेदर डिजाइन मिलती है जो कि एकदम प्रीमियम है और ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पर रन करता है, यानी यहाँ पर आपको 8.9 एम एम की थिकनेस है, 201 ग्राम का स्मार्टफोन है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि एक पावरफुल चिपसेट है, यानी मीडियाटेक का हेलो जी नाइनटी नाइन वाला चिपसेट है, जिसमें आप काफ़ी अच्छी और नेक्स्ट लेवल की गेमिंग कर सकते हैं एंड गेमिंग में आपको कोई भी शिकायत नहीं मिलेगी। एंड इसी के साथ आपको ट्रिपल कार स्लॉट मिल जाता है और भाई पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, अट्ठाईस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, तो बैटरी एक दिन आराम से चल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर आपको 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक I P L C D panel है, नाइनटी ईयर्स का स्मूथ डिस्प्ले मिल जाता है जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिलती है। देखो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है और काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले मिलती है। इसी के साथ बैक में तीन कैमरे, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का और 8 मेगापिक्सल की सेल्फी। देखो कैमरा क्वालिटी की बात करूं तो इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 एफपीएस पे। Camera quality day light condition में अच्छे फोटो क्लिक कर सकते हैं। इसी के साथ आपको सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है और फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। तो अब इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है सात हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये में चेकआउट कर सकते हैं। सेल के अंदर शायद और कम रेट के अंदर आपको मिल जाए तो आप चेकआउट करते रहिएगा। अगर आपकी मेन प्रायोरिटी है कि आपको एक गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो तब जाके आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपका जो सेकंड नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि Redmi 12C। देखो ये एक बजट के अंदर एक अच्छा स्मार्टफोन है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बैक में प्लास्टिक बॉडी है और डिजाइन वगैरह आपको अच्छी मिल जाती है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पर रन करता है, 8.7 एम एम की थिकनेस है, यानी 192 ग्राम का स्मार्टफोन है जो कि काफी ज्यादा लाइट वेट है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है मीडियाटेक का हेलो जी एटी फाइव वाला चिपसेट है, जो कि आपको इस बजट के अंदर कैपेबल चिपसेट मिल जाता है, जिसमें आप गेमिंग कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग ईजिली रन करा देगा। एंड यहाँ पर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है और वही थ्री जी बी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और टेन वोल्ट का चार्जर बॉक्स के अंदर मिल जाता है, तो बैटरी एक दिन आराम से चल जाएगी। इसी के साथ आपको मिल जाती है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले है, जो कि एक I P L C D panel है, जिसके साथ नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले मिलता है और वही 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है। डिस्प्ले में आपको कोई भी दिक्कत नहीं मिलेगी, कलर्स वगैरह अच्छे मिल जाते हैं। और एंड कैमरे के बारे में बात करें तो बैक में दो कैमरे हैं, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 5 मेगापिक्सल की सेल्फी। देखो बैक और फ्रंट कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। Camera quality day light condition में अच्छे फोटो निकाल के दे देगा। इसी के साथ सिक्योरिटी के लिए रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट है, जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है आठ हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये में। लेकिन इस सेल के दौरान ये स्मार्टफोन आपको मिलेगा ओनली सात हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये में। तो भाई अगर आपको चाहिए एक ऑलराउंडर सा स्मार्टफोन, यानी कैमरा क्वालिटी अच्छी हो, परफॉर्मेंस भी अच्छी हो, डिस्प्ले भी अच्छी हो, तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो गाइस यहाँ पर आपका जो पहले नंबर वाला स्मार्टफोन है, जो कि एकदम टॉप नॉच का स्मार्टफोन है, यानी इसके अंदर आपको एक एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, जो है कि इन्फिनिक्स हॉट 12i। देखो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो बैक में प्लास्टिक बॉडी है और डिजाइन तो आपको भाई एकदम प्रीमियम मिल जाती है। इसके अलावा ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पर रन करता है और 7.8 एम एम की थिकनेस है और 188 ग्राम का स्मार्टफोन है। देखो हाथ में काफी हल्का फील होने वाला है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है मीडियाटेक का हेलो जी एटी फाइव वाला चिपसेट है, जो कि एक स्टेबल चिपसेट है, जिसमें आप मल्टीटास्किंग और गेमिंग वगैरह इजीली रन करा देगा। एंड इसी में आप थ्री जीबी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हैं, जो मुझे किसी काम की तो लगती नहीं है। एंड ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है और इसी के साथ आपको मिलती है पाँच हजार एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। देखो इस बजट के अंदर आपको इतनी ज्यादा फास्ट चार्जिंग किसी भी स्मार्टफोन के अंदर नहीं मिलती होगी। तो गाइस इसी के साथ आपको मिलती है 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले है, जिसके साथ आपको नॉर्मल 60 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिलती है, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है और भाई 1000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, यानी इंडोर हो आउटडोर हो काफी ब्राइट डिस्प्ले मिलने वाली है। तो इस बजट के अंदर आपको टॉप नॉच की डिस्प्ले मिलती है, जो कि अच्छी बात है, कलर्स वगैरह आपको अच्छे मिलते हैं। एंड इसके अलावा बैक में तीन कैमरे, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल की सेल्फी, यानी इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 एफपीएस पे।
कैमरा क्वालिटी भी भाई इस आपको टॉप नॉच की मिल जाती है, इस बजट के अकॉर्डिंग अच्छा कैमरा सेटअप मिलता है। इसी के साथ सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको वैसे साढ़े आठ हजार रुपये मिलती है, लेकिन इस सेल के दौरान ये स्मार्टफोन आप साढ़े सात हजार रुपये के अंदर मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको चाहिए एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ साथ एक अच्छा कैमरा सेटअप हो, अच्छी परफॉर्मेंस हो, अच्छी बैटरी हो, तो भाई आप इस स्मार्टफोन को आराम से चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस ये थे आपके बेस्ट स्मार्टफोन जिनको आप खरीद सकते हैं सात से साढ़े सात हजार रुपए के बजट के अंदर। देखो कंफ्यूजन हो गया होगा कि कौन सा स्मार्टफोन बाई करना चाहिए, क्योंकि मैंने तो पांच स्मार्टफोन को बताया। देखो अगर मैं इन सभी में से एक स्मार्टफोन को पिक करता तो इनमें से मैं दो स्मार्टफोन को पिक करता, जो है कि Redmi 12C या फिर Infinix Hot 12i, क्योंकि दोनों ही वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। और आप बताना कि आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर।